अस्सलाम वालेकुम students, today is your lecture number nine और आज के लेक्चर में जो है हम सिंथेटिक स्कीम को जो है वो प्रिपेयर करना देखेंगे कि हम कोई भी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जो है वो कैसे सिंथेसाइज कर सकते हैं, कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। बेटा इससे पहले जो है आपको ज़रा रिकॉल करना पड़ेगा जो हमने टॉपिक किया था ओरिएंटेशन का, ठीक है, जिसमें ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग और मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स आपने जो है वो पढ़े थे, ठीक है। तो जो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स थे वो आपको याद होने चाहिए कि कौन से ग्रुप्स जो हैं वो मेटा डायरेक्टिंग हैं और कौन से ग्रुप्स जो हैं वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होते हैं। अच्छा, प्लानिंग अ सिंथेटिक स्कीम का मतलब क्या है? प्लानिंग अ सिंथेटिक स्कीम का मतलब ये है कि आपने कोई भी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन को बनाने के लिए जो स्कीम बनानी है, ठीक है, या जो तरीका अपनाना है उसको बनाने के लिए, वो हम प्लान करेंगे। यहाँ पे हम one by one different compounds का जो है वो सिंथेसिस देखते हैं कि कैसे बनेंगे, उससे आपको जो है वो काफ़ी हद तक समझ आ जाएगी। जैसे कि हम पहला जो है वो कंपाउंड देखते हैं, I think this one, okay. यहाँ फर्स्ट देखें आपके पास है जी synthesis of paranitrotoluene from benzene, ठीक है। इसमें बेटा स्टार्ट हमने कहाँ से करना है? बेंजीन से। आपने बनानी किससे है? पैरानाइट्रोटोलिन किससे बनानी है? बेंजीन से। तो पहले आपने बेंजीन ले ली, ठीक है। अब दो चीज़ें हैं, पैरानाइट्रोटोलिन में नाइट्रो ग्रुप और मिथाइल ग्रुप एक दूसरे की पैरा पोजीशन पर होंगे। तो इसका मतलब पैरानाइट्रोटोलिन में हमने बेंजीन के ऊपर नाइट्रो ग्रुप भी लगाना पड़ेगा हमें और मिथाइल ग्रुप भी लगाना पड़ेगा। बेटा यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि हम इन्होंने यहाँ पे पहले मिथाइल ग्रुप को क्यों सब्सटीट्यूट किया हुआ है, पहले नाइट्रो ग्रुप को क्यों नहीं किया, या क्या हम नाइट्रो ग्रुप को पहले सब्सटीट्यूट नहीं कर सकते? तो बेटा इसका आंसर ये है कि अगर आपने नाइट्रो ग्रुप को पहले सब्सटीट्यूट कर दिया, यानी कि बेंजीन के ऊपर पहले नाइट्रो ग्रुप लगा दिया, तो नाइट्रो ग्रुप ज़रा देखें अपने उस लिस्ट में, is it is nitro group a ortho para directing group और a meta directing group? You'll get the answer there that nitro group is meta directing group. अगर आपने नाइट्रो ग्रुप लगाया बेंजीन के ऊपर तो जो नेक्स्ट सब्सटीट्यूएंट होगा यानी मिथाइल, वो कहाँ पर आकर लगेगा? मेटा पे। तो उसके रिज़ल्ट में आपके पास ये कंपाउंड नहीं बनेगा, ठीक है। उसके रिज़ल्ट में आपके पास मेटा नाइट्रोटोलिन बनेगी, जो कि हम यहाँ नहीं बनाना चाह रहे। इसलिए हमने पहले वो चीज़ लगाई है, पहले मिथाइल ग्रुप सब्सटीट्यूट किया है। कैसे किया है? फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन से, आपने एफएससी में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन से using Lewis acid A L C L three आपने क्या कर लिया जी, टॉलिन बना ली। ये आपका पहला स्टेप है इस सिंथेटिक स्कीम में, ठीक है। फिर यहाँ से आगे आपका है दूसरा स्टेप। ये दूसरा स्टेप क्या है कि जो टॉलिन बनाई है उसकी क्या करवा दें, नाइट्रेशन। नाइट्रेशन कैसे करवाते हैं? अगेन एफएससी से आप जो है वो कंसल्ट कर सकते हैं। क्या करते थे जी, H N O three in the presence of H two S O four, ठीक है, ये नाइट्रेशन के लिए ज़रूरी था। क्या बना आपके पास? ऑर्थो एंड पैरा नाइट्रोटॉलिन, ठीक है। तो ऑर्थो पैरा हमेशा साथ साथ बनते हैं, इसलिए ऑर्थो आपके साथ पास बनेगा ही बनेगा। तो ऑर्थो नाइट्रोटॉलिन भी बन गया और साथ पैरानाइट्रोटोलिन भी बन गया जो कि हम चाहते थे बनाना। इसके बाद सेकंड हम देखते हैं, अब मैं इसकी आपको समझ आ गई होगी, इसके बाद वाले जो है वो हम ज़रा क्विकली देखते हैं। सेकंड देखें जी सिंथेसिस ऑफ ऑर्थोब्रोमोनाइट्रोबेंजीन। बेटा ऑर्थोब्रोमोनाइट्रोबेंजीन में क्या चीज़ है, ब्रोमो ग्रुप और नाइट्रो ग्रुप। अगेन क्योंकि ऑर्थो है तो इसलिए हम अगर नाइट्रो ग्रुप पहले लगा देंगे तो वो मेटा पोजीशन पे लगे, जो नया आने वाला ब्रोमो ग्रुप है वो मेटा पोजीशन पर लगेगा और वो हम नहीं चाहते। यहाँ पे भी हम पहले सब्सटीट्यूशन किसकी करवाएंगे, ब्रोमोबेंजीन की, ब्रोमो की करवाएंगे बेंजीन के ऊपर, यानी ब्रोमीन की। इसे कहते हैं हेलोजिनेशन, सिंपल हेलोजिनेशन, जैसे कि एफएससी में ये भी आपने पढ़ी हुई है। कैसे करवाते हैं जी बेंजीन की हेलोजिनेशन? जो आप ब्रो, अगर आप ब्रोमीन कर लगाना चाह रहे हैं तो आप ब्रोमीन लेंगे, अगर क्लोरीन लगाना चाह रहे हैं तो क्लोरीन लेंगे, in the presence of Lewis acid, ठीक है, जैसे कि F E B R three हो गया। ये आपके पास बन गया ब्रोमोबेंजीन। अब ब्रोमोबेंजीन की नाइट्रेशन कैसे करवाएंगे, उसी तरह H N O three H two S O four की प्रेजेंस में, और ये सेकंड स्टेप से आपके पास बन गई ऑर्थोनाइट्रो सॉरी ऑर्थोब्रोमो नाइट्रोबेंजीन और इधर से पैराब्रोमो नाइट्रोबेंजीन, ठीक है। थर्ड देखें जी, थर्ड हमारे पास क्या है, सिंथेटिक स्कीम हम कैसे बना रहे हैं, बनाना क्या है, पैरा नाइट्रोबेंजोइक एसिड, ठीक है, यानी कि benzoic acid C double O H group लगा हुआ हो और साथ पैरा पोजीशन पर नाइट्रो ग्रुप लगा हुआ हो, ठीक है। बनाना किससे है, टॉलीन से। आपने स्टार्टिंग मटेरियल यहाँ पे टॉलीन लेना है। इसके लिए क्या करेंगे जी, जो आपके पास स्टार्टिंग मटेरियल होगा टॉलीन, ठीक है, पहले तो उसे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, एसिड ग्रुप में, ठीक है। <clears throat> तो the C W H group is formed by oxidation of methyl group. Since paranitrobenzene nitrobenzoic acid has two meta-directing groups, the NO2 must be added first while the OP directing CH3 is still present. <coughs> वो कह रहे हैं जी क्योंकि हमने पैरानाइट्रोबेंजोइक एसिड बनानी है इसलिए हम पहले तो टॉलीन के अंदर क्या करवाएंगे, नाइट्रो ग्रुप की एडिशन करवाएंगे, ठीक है। नाइट्रो ग्रुप की एडिशन करवाई, मिथाइल क्या है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, तो आपके पास क्या बन गई, ऑर्थोनाइट्रोटॉलीन और पैरानाइट्रोटॉलीन। अब इसमें से हम ले लेंगे पैरानाइट्रोटॉलीन, ठीक है। पैरानाइट्रोटॉलीन की क्या करवाएंगे, ऑक्सीडेशन करवाएंगे। ऑक्सीडेशन होती है in the presence of K M N O four हो सकती है, कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है। और आपके पास जो सी एच थ्री था ये कन्वर्ट हो गया किस में, सी डब्ल्यू एच यानी एसिडिक ग्रुप में। तो that's how आपके पास जो है वो पैरानाइट्रोबेंजोइक एसिड बन गई। हम अपनी आसानी के लिए जो भी बनाना चाहते हैं उसी उसको बनाने के लिए कोई एक मुनासिब रास्ता इख्तियार कर लेते हैं, आप ये समझें, ठीक है। प्लानिंग अ सिंथेटिक स्कीम यही है कि आपने टारगेट देखना है कि आपने बनाना क्या है, उसके मुताबिक जो भी आपको स्टेप्स आपके जो है वो आ, आ, जो सूटेबल स्टेप्स हैं हम वो लेते हैं। अच्छा, फिर फोर्थ है meta nitrobenzoic acid from toluene. Again आप क्या करेंगे जी, टॉलिन से सॉरी ये रहा। अगेन आप टॉलिन लेंगे, उसकी ऑक्सीडेशन करवा ली, ऑक्सीडेशन करवा के यहाँ पर एसिड में कन्वर्ट कर लिया और फिर उसकी जो है वो नाइट्रेशन करवाई। ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि अगर आप मिथाइल ग्रुप की डायरेक्ट यहाँ पे नाइट्रेशन करवा देते तो मिथाइल ग्रुप बेटा ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग है, तो हमें ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग नहीं चाहिए था, इसलिए हमने पहले उसे किस में कन्वर्ट किया है, एसिड ग्रुप में, बेंजोइक एसिड में। अब जो एसिड ग्रुप है C double O H, this is meta directing, ठीक है, तो वो मेटा पोजीशन पर ही एन ओ टू ग्रुप को लगाएगा और आपके पास रिजल्टेंट जो है वो मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड बन गया। फिर है जी meta bromo benzene sulphonic acid from benzene. <clears throat> क्या लेना है हमने, बेंजीन लेना है, बनाना क्या है, meta bromo benzene sulphonic acid. Sulphonic acid का पता है ना, एच आपके पास ये ग्रुप लगा हुआ होता है बेंजीन के ऊपर, H S O three group, ठीक है, ये वाला ग्रुप लगा हुआ होता है बेंजीन के ऊपर। तो इसके रिज़ल्ट में इसको हम कैसे बनाएंगे, सबसे पहले हमने बेंजीन की क्या करवाई, सल्फोनेशन करवाई, ठीक है, ये वाली बेंजीन की सल्फोनेशन करवा ली, H S O three group ऊपर लग गया बेंजीन के। अब जो बेंजीन सल्फोनिक एसिड ग्रुप है, यानी सल्फोनेशन का जो ये एच एस ओ थ्री जो ग्रुप है, दिस इज़ मेटा डायरेक्टिंग, तो आप आराम से इसकी ब्रोमिनेशन करवाएंगे। ब्रोमिनेशन के रिज़ल्ट में ब्रोमीन कहाँ कर लगेगा, मेटा पोजीशन पे, और आपके पास जो है वो मेटा ब्रोमो बेंजीन सल्फोनिक एसिड बन गया, ठीक है। इसे हम आ, पूरा नाम ही इसका बेंजीन सल्फोनिक एसिड है, ठीक है। ये बेंजीन के ऊपर H S O three group जो लगा हुआ होता है, ये वाला ग्रुप, ठीक है। अच्छा, उसके बाद पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हैं। पॉलीसाइक्लिक छोटा सा टॉपिक है। पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स आपके पास दो तरह के, पॉलीसाइक्लिक का मतलब होता है एक से ज़्यादा साइकिल वाले, ठीक है, दो तीन जो है वो बेंजीन रिंग आपस में फ्यूज़ हुए हुए हैं। ये दो तरह के होते हैं, ठीक है, आइसोलेटेड भी हो सकते हैं और फ्यूज्ड भी हो सकते हैं, या जिन्हें हम कंडेंस्ड रिंग कहते हैं वो भी हो सकते हैं। जो आइसोलेटेड पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हैं उनमें ये जो बेंजीन के रिंग्स हैं ये इस तरह से सेपरेट हुए हुए होते हैं, किसी एक बॉन्ड से या फिर किसी एक मोलेक्यूल से आपस में जो है वो लिंक हुए हुए होते हैं, ठीक है, यानी कि फ्यूज़ नहीं होते। जबकि जो फ्यूज्ड या कंडेंस्ड रिंग एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हैं उनमें इस तरह से ये फ्यूज़ हुए हुए होते हैं, ठीक है, दो दो कार्बन के साथ जो है वो, यानी कि दो कार्बन कॉमन होती हैं उनमें, ठीक है। आप आसान लफ्ज़ों में यूँ समझ लें कि जो फ्यूज्ड आपके पास एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स हैं उनमें कम अज़ कम दो कार्बन कॉमन होंगी और जो आइसोलेटेड हैं उनमें कोई कार्बन भी दोनों रिंग्स में कॉमन नहीं होगी, ठीक है। मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ, जैसे नेफ्थलीन को देखें, नेफ्थलीन में बेटा ये वाली कार्बन और ये वाली कार्बन, ये दोनों क्या हैं, कॉमन हैं, दोनों ही रिंग का पार्ट हैं, ठीक है। इस रिंग का भी पार्ट है ये कार्बन्स और इस रिंग का भी पार्ट है। तो ऐसे जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं वो फ्यूज्ड कहलाते हैं। ये भी पढ़ा हुआ है एफ एस सी में आपने वैसे। अच्छा, ये नेफ्थलीन है, तीन अगर बेंजीन रिंग आपस में लगे हुए हैं तो दिस इज़ एंथ्रासीन, और अगर तीन जो है वो बेंजीन रिंग, दो बेंजीन रिंग वैसे फ्यूज्ड हैं और एक उनकी ऑर्थो पोजीशन पर लगा हुआ है तो फिर ये आपके पास फिनेंथरीन कहलाता है। तो और इसके अलावा, हाँ जी, ये इसके अलावा कुछ और एग्जांपल्स हैं। ये अल्फ़ा नेफ्थोल है। अल्फ़ा नेफ्थोल आपके पास जो नेफ्थलीन है उसकी जो आपके पास ये वाली पोजीशन होती है, ये वाली फर्स्ट पोजीशन जो होती है, अगर उसके ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है तो इसे हम अल्फ़ा नेफ्थोल कहते हैं, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा ये हमारे पास बीटा नेफ्थाइलामीन है, क्योंकि ये सेकंड पोजीशन पर अमाइन ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए बीटा नेफ्थाइलामीन या टू अमाइनो नेफ्थलीन भी हम इसे कह देते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये दोनों पोजीशंस पर ब्रोमीन लगा हुआ है तो इसे हम वन एट डाइब्रोमो नेफ्थलीन कह देते हैं। वन एट इसलिए कह रहे हैं because this is carbon number one and this is carbon number eight, तो one two three four five six seven eight यूँ। जो कार्बन कॉमन है उन्हें हम नाम नहीं देते, सॉरी नंबर नहीं देते, ठीक है। ये आप देख लें, जो भी कार्बन कॉमन आ रही हैं उनको हमने कोई नंबर नहीं दिया हुआ, ठीक है। क्योंकि अच्छा आप पूछ सकते हैं कि मैम उस कार्बन को हम नंबर क्यों नहीं देते, ठीक है। बेटा उसकी रीज़न ये है कि वहाँ पर कोई भी सब्सटीट्यूशन नहीं हो सकती होती, ठीक है। तो हम सिर्फ उसी कार्बन को नंबर देते हैं जहाँ पर कोई सब्सटीट्यूशन हो सकती है, जहाँ पर कोई भी सब्सटीट्यूट आकर लग सकता है, ठीक है। इसके अलावा ये कुछ और एग्जांपल्स हैं, आप देख लीजिएगा इनके नाम आईयूपैक नेमिंग के मुताबिक। उसके बाद reactivity and orientation and polycyclic hydrocarbons है, तो इनमें से नेफ्थलीन जो है ये इसके रेजोनेंस हाइब्रिड है, ये रेजोनेंस हाइब्रिड है और ये इसकी कैनोनिकल फॉर्म्स हैं। तो तीन इसके कैनोनिकल फॉर्म्स हैं और तीनों के चांसेस हैं होने के कि इनमें से कोई भी जो है एक स्ट्रक्चर आप कह सकते हैं कि जैसे बेंजीन के थे डिवार के स्ट्रक्चर और केक्यूल के स्ट्रक्चर, तो एक हम कह देते थे रेजोनेंस हाइब्रिड। इसी तरह ये क्या है, ये नेफ्थलीन के जो है वो कैनोनिकल फॉर्म्स हैं। अब इनमें आप ज़रा पढ़ लीजिएगा कि ये वाला जो है आपके पास एक चांस है जहाँ पर वन और टू के दरमियान डबल बॉन्ड आ रहा है, वो उस तरह के दो स्ट्रक्चर्स हैं ये और ये, और जहाँ पर कार्बन नंबर टू और थ्री के दरमियान डबल बॉन्ड आ रहा है उसकी सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है और वो ये वाला स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इसमें आप इनकी कुछ बॉन्ड लेंथ वगैरह के बारे में बताया हुआ है, ठीक है, डबल बॉन्ड की क्या बॉन्ड लेंथ है, सिंगल बॉन्ड की क्या है। इसमें एट the end आपको ये बताया हुआ है कि नेफ्थलीन जो है उसकी स्टेबिलिटी जो है एज़ कंपेयर टू बेंजीन कम है, इसीलिए नेफ्थलीन जो है वो एज़ कंपेयर टू बेंजीन जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। तो ज़्यादा रिएक्ट कर सकता है, इसीलिए नेफ्थलीन जो है वो उसकी ऑक्सीडेशन या reduction as compare to benzene ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो वो ईज़िली जो है वो ऑक्सीडाइज हो सकता है या इजीली रिड्यूस हो सकता है, ठीक है। So this shows that naphthalene is more reactive than benzene, ठीक है, क्योंकि उसकी स्टेबिलिटी जो है एज़ कंपेयर टू बेंजीन कम है। तो this was all for today. और ये लेक्चर अच्छे से लेने के बाद आपने मुझे जो रिमेनिंग टॉपिक है इस चैप्टर के वो मुझे बता देने हैं, ताकि मैं आपको ये चैप्टर कंप्लीट करवा दूँ कमिंग थर्सडे से पहले तक, ठीक है। तो if you have any question you may ask me in the next lecture. अल्लाह हाफिज़।